Good morning students. Students, इस वीडियो लेक्चर में हम जो है depth first search algorithm based एक प्रॉब्लम graph का है वो उसको हम जो है सॉल्व करेंगे और उसको वन बाय वन कैसे जो है सॉल्व करते हैं जो है इसको हम देखते हैं। तो जैसा स्टूडेंट हम जानते हैं कि DFS graph traversal algorithm जो है स्टैक के थ्रू जो है इम्प्लीमेंट करते हैं। तो आइए जो है सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक graph है, डायरेक्टेड graph है, जिसमें एट वर्टिसेस हैं और डायरेक्शन इसमें देखिए किस डायरेक्शन से किस डायरेक्शन में आप जा सकते हैं, एरो लगाया गया है। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपको इस तरह का प्रॉब्लम अगर जो है कहीं आता है तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, एवरी वर्टेक्स का आप एवरी वर्टेक्स का आप क्या करेंगे, एडजेसेंसी लिस्ट यहाँ पर बना लेंगे। तो जैसा देखिए स्टूडेंट यस, यस का जो है, यस से आप जो है डब्लू जेड वर्टेक्स पर जा सकते हो, जेड से आप जो है वाई डब्लू वर्टेक्स पर जा सकते हो, यक्स से जो है जेड वर्टेक्स पर जा सकते हो, वाई से यक्स पर जा सकते हो, टी से यू वी वर्टेक्स पर जा सकते हो और यू से जो है टी वी पर जा सकते हो, वी से एस डब्लू वर्टेक्स पर जा सकते हो और डब्लू से यक्स वर्टेक्स पर जा सकते हो। तो जिस डायरेक्शन में एरो लगा है उसका हम क्या करते हैं, एडजेसेंसी जो है लिस्ट बना लेते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक स्टैक बना लेते हैं, क्योंकि जो है DFS का जो इम्प्लीमेंटेशन होता है स्टैक के हेल्प से होता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर हम एक स्टैक टाइप का एरे बना लेते हैं। ओके, तो देखिए स्टूडेंट सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो है जो सोर्स है हम यस मान करके जो है चल रहे हैं। तो स्टैक में सबसे पहले यस को पुश करते हैं तो यस यहाँ पर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट, और यस अब देखिए यहाँ पर यस स्टैक में जो है टॉप पर है, तो यस से आप जो है डब्लू जेड, यस से जो है डब्लू एंड जेड वर्टिसेस को आप देखिए यहाँ एडजेसेंसी लिस्ट में दिया गया है, जो graph से जो है इसको हमने इलस्ट्रेट किया। तो अब इसमें करते क्या है, जो है स्टैक में जो टॉप पर होता है वह पॉप होता है, तो यहाँ पर यस को हम प्रिंट करेंगे। तो सबसे पहले प्रिंट करेंगे, इसकी नंबरिंग कर देते हैं किसको पहले प्रिंट किया गया। तो इसको जो है यहाँ से जो है स्टैक से रिमूव करते हैं, ओके, और प्रिंट करेंगे यस को। इसके बाद यस से हम डब्लू एंड जेड वर्टेक्स को वर्टेक्स पर जो है विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्टैक में जो है डब्लू एंड जेड की, जेड को पुश किया स्टूडेंट। अब देखिए डब्लू, डब्लू को आप यहाँ पर देखें ध्यान से, तो डब्लू से आप जो है एक्स पर भी आ सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए डब्लू एंड जेड में जेड जो है हमारा क्या है, टॉप पर है, ओके। तो जेड को हम क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में जो है, दूसरे सीक्वेंस में आप क्या करेंगे, इसको पॉप करेंगे। तो जब पॉप करते हैं तो ये भी आपको क्या करना है कि जेड से आप किस वर्टेक्स को विजिट कर सकते हैं, तो जेड से जो है आप वाई वर्टेक्स को विजिट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पर इसको, आ, इसको पॉप करने के बाद वाई को आप क्या करेंगे, पुश करेंगे। तो इसको यहाँ पर मैंने दिखा दिया। अब इसके बाद वाई, वाई से आप क्या करेंगे, वाई से आप जो है यक्स पर जा सकते हैं। देखिए वाई का एडजेसेंसी क्या है, यक्स है, तो वाई को आप क्या करेंगे, पॉप करेंगे, क्योंकि वाई हमारा स्टैक में टॉप पर है। तो तीसरे स्टेप, अ, सीक्वेंस पर जो है वाई पॉप हुआ और वाई से आप जो है यक्स पर जो है बीट कर सकते हैं। तो यक्स को यहाँ पर स्टैक में पॉप किया, सॉरी पुश किया। तो अब देखिए स्टूडेंट ध्यान से, यक्स हमारा क्या है, यक्स से आप जो है जेड पर जा सकते हैं। यक्स का जो एडजेसेंसी जेड है, लेकिन जेड जो है ऑलरेडी जो है यहाँ पर जो है पॉप हो चुका है, तो उसको आप जो है, उसको जो है आप यहाँ पर जो है स्टैक में पुश नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस स्टैक मेमोरी में जो है यक्स टॉप पर है, तो यहाँ पर यक्स को क्या करेंगे, इसमें से डिलीट करेंगे या पॉप करेंगे। तो फोर्थ सीक्वेंस में यहाँ यक्स जो है रिमूव होगा। अब देखिए जब यक्स टॉप पर रिमूव हो जाएगा तो इसके बाद जो है ये सारे जो है ब्लैंक हो गए हैं, रिमूव हो गए हैं, यक्स वाई जेड। अब देखिए यहाँ पर डब्लू जो है अभी जो है स्टैक में है, तो अब फिफ्थ पोजीशन पर क्या करेंगे, डब्लू को रिमूव करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो अब जो है देखिए ध्यान से, अब हम जो है अदर जो है एस को सोर्स मानते हुए अब जो है टी पर नहीं पहुंच सकते हैं, तो टी को क्या करेंगे, स्टैक में जो है अगेन जो है हम यहाँ पर पुश करते हैं टी को। इसके बाद टी से देखिए आप यू भी अब वर्टिसेस को आप जो है कवर कर सकते हो। तो यहाँ पर स्टूडेंट टी को हम क्या करेंगे, टी देखिए स्टैक में टॉप पर है तो इसको हम क्या करेंगे, पॉप करेंगे, रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि सिक्स सीक्वेंस में यहाँ पर टी जो है रिमूव होगा। टी के थ्रू हम जो है यू एंड भी को विजिट कर सकते हैं। तो यू और एंड भी को यहाँ पर स्टैक में पुश किया। तो अब देखिए यू एंड भी को जब हमने जो है यहाँ पर स्टैक में पुश कर लिया तो देखिए भी हमारा जो है टॉप पर है। तो भी से अब डब्लू पर जो है आप जो है जा सकते हो, लेकिन डब्लू ऑलरेडी जो है यहाँ जो है स्टैक से जो है आउट हो चुका है। तो अब जो है उसको हम क्या करेंगे, उसको जो है विजिट नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी विजिट विजिटेड हो गया है। तो अब जो है अगले सीक्वेंस पे जो है सेवेंथ पोजीशन पर हम क्या करेंगे, भी को रिमूव करेंगे। तो जब भी जैसे रिमूव हो जाएगा तो उसके बाद जो है हमारा स्टैक मेमोरी में यू बचा जो है, तो यू को हम क्या करेंगे, एट्थ पोजीशन पर रिमूव करेंगे। तो इस तरह से देखिए स्टूडेंट्स हमारा जो है जो DFS का traversal का जो देखिए सीक्वेंस हुआ वह क्या हुआ, इसको हम यहाँ पर राइट कर दे रहे हैं। यस, देखिए यहाँ पर स्टैक में देखिए पहले पोजीशन पर क्या था, यस था। तो यस से आप जो है डब्लू को कवर कर सकते हैं, सॉरी देखिए पहले पोजीशन पर यस है, दूसरे पोजीशन पर देखिए जेड है, तो यस से जो है आप जेड को जो है जेड पर जा सकते हो, और जेड से जो है तीसरे पोजीशन पर वाई को आपने डिस्प्ले कराया तो वाई पर जा सकते हो, और वाई से एक्स पर जा सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, अब इसके बाद यहाँ क्या करेंगे, बैक ट्रैकिंग करेंगे। एक्स से जो है बैक ट्रैकिंग करके जो है हम जेड पर आते हैं। ओके, बैक ट्रैकिंग, इसके बाद जेड से हम क्या करेंगे, डब्लू को विजिट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये हमारा जो है एक DFS पाथ सीक्वेंस हुआ, और दूसरा हमारा हुआ टी टू भी, टी से जो है भी को विजिट करेंगे, उसके बाद भी से जो है बैक ट्रैकिंग करके जो है टी पर आएंगे, उसके बाद टी से जो है यू को विजिट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से जो है हम जो है DFS based graphical problem को जो है सॉल्व करेंगे। तो इसका देखिए डायग्रामेटिकल फॉर्म जो है मैंने जो है आगे बनाया है, जिससे समय कम लगे, इसके लिए मैंने ऑलरेडी बना दिया है जो मैंने प्रॉब्लम सॉल्व किया स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा जो है फाइनल जो है डायग्राम है DFS के थ्रू कैसे जो है यस से जो है देखिए यहाँ पर रेड लाइन से मैंने जो है जिसको जि, जिस नोड से जिस पर हम जा सकते हैं उसको रेड लाइन से जो है यहाँ पर डार्क किया हुआ है रेड कलर से। तो देखिए S to Z, Z to Y, Y to X, और उसके बाद यक्स से जो है बैक ट्रैकिंग करके जेड पर आएंगे और जेड से जो है फिर डब्लू वर्टेक्स को विजिट करेंगे। अब इसके बाद जो है अदर नोड को हम विजिट जो भी रिमेन्स है उसके लिए हम टी से फिर स्टार्ट करेंगे। तो टी से जो है हम यू पर आएंगे, यू से बैक ट्रैकिंग करके जो है टी पर जाएंगे, अगेन उसके बाद टी से जो है भी वर्टिसेस को विजिट करेंगे। तो इस तरह से स्टूडेंट हम जो है depth first search algorithm का यूज करके जो है आ, कोई भी ग्राफिकल प्रॉब्लम होगा, चाहे डायरेक्टेड होगा या अनडायरेक्टेड होगा, उसको हम सॉल्व कर लेंगे। ओके स्टूडेंट, तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, और इसके साथ जो है आपको मेरा वीडियो लेक्चर कैसा लगा इसको लिए आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर राइट करिए, जिससे हम समझ सकें कि जो है हम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर रहे हैं। Okay student, thank you.